साथियों, अपने ही लोगों पर अविश्वास करके देश नहीं चलता। देश चलता है अपने लोगों का सम्मान करके, उनकी समस्याओं का समाधान करके। इसलिए पहले जहां North-East में DIVIDE की Politics चलती थी, हमने उसे DIVINE governance model में बदला है। आज पीएम DIVINE के रूप में विशेष योजना North-East के विकास के लिए हम चला रहे हैं। इस योजना के तहत ये सुनिश्चित किया जा रहा है कि North-East के विकास से जुड़े प्रोजेक्ट समय पर पूरे हो। भाइयों और बहनों, Nagaland के लिए हमारा मंत्र रहा है पीस, प्रोग्रेस एंड प्रॉस्पेरिटी। इसलिए Nagaland का भरोसा बीजेपी पर, एनडीए पर लगातार बढ़ रहा है। बीते वर्षों में अनेक युवाओं ने हिंसा का रास्ता छोड़ा है और मुझे खुशी है, जैसे मैं Nagaland आता हूं वैसे मैं एक बार सभी हमारे गांव बूढ़े जो नेता हैं उन सबको मेरे घर दिल्ली बुलाया था, उनका स्वागत सम्मान किया था और उन्होंने मुझे इतने आशीर्वाद दिए थे, इतने आशीर्वाद दिए थे, आज भी गांव बूढ़े हर कोई मुझे उतना ही आशीर्वाद देता रहता है। पिछले 9 वर्षों में Nagaland में हिंसा की घटनाओं में लगभग 75% कमी आई है, 75% रिड्यूस हुआ है। Nagaland में अनेक क्षेत्रों से आफस्पा को हटाया जा चुका है। पूरे Nagaland में आफस्पा की जरूरत न पड़े, इसके लिए हम दिन रात ईमानदारी से जुटे हैं। Nagaland में परमानेंट पीस और प्रोग्रेस की ही भाजपा की Politics का आधार है। North-East के राज्यों में बीजेपी और एनडीए सरकारें होने से बॉर्डर से जैसे डिस्प्यूट भी तेजी से हल हो रहे हैं। इससे भी इस पूरे क्षेत्र में प्रोग्रेस और प्रॉस्पेरिटी के लिए नए अवसर बन रहे हैं। 2 मार्च को फिर सरकार बनने के बाद यहां एक्सटॉर्शन करने वालों पर भी और सख्त कार्रवाई की जाएगी।